मेरा घर गांव में पड़ता है। यहाँ पर मेरे घर के पास से ही एक नहर निकलती है। गर्मियों के दिनों में हम नहर में सुबह शाम को नहाने के लिए अक्सर जाया करते हैं। दोपहर के समय नहर में लड़के नहीं नहाते तो हमारे पड़ोस की लड़कियां दोपहर में नहा लिया करती थी, क्योंकि लड़के उस टाइम वहाँ पर नहीं होते थे। इसी तरह एक दिन मैं घर पर बैठा बैठा बोर हो रहा था तो मैंने नहर में नहाकर आने की सूची। दोपहर के समय में घर वाले सो रहे थे तो मैं नहर पर नहाने आ गया। अभी नहाते हुए मुझे करीब दस मिनट ही हुए होंगे कि हमारे पड़ोस की देसी लड़की वहां पर नहाने के लिए आ गई। उसे लड़की का नाम मोनिका है, रंग से गोरी है और कमर पतली है। बिल्कुल उसके गुब्बारे बड़े संतरे के आकार के थे। अब तो मेरे हाथ में नहीं आते हैं, इतने बड़े हो गए हैं, जो कि मेरा ही कमाल है। उसके साइज के नाप का तो मुझे पता नहीं। वो जब नहर पर आई तो मैं नहर में तैराकी कर रहा था। वो नहर पर आकर अपने कपड़ों में ही नहाने लगी, क्योंकि गांव में देसी लड़कियां सलवार कमीज में ही नहाती थी नहर में। वो मुझे पानी में डुबकी लगाकर तैरता हुआ देखकर मुझसे बोली, मेरे को भी तैरना सिखा दो। मैं उसकी बात पर थोड़ा हैरान सा हुआ, क्योंकि हम दोनों कभी इससे पहले इतने खुलकर बात नहीं की थी और वो भी ऐसे अकेले में। आज से पहले कभी भी मैंने उसे गंदी वाली नज़र से कभी नहीं देखा था। मैं उसके कहने पर उसको तैराकी सीखने के लिए राजी हो गया। मैं उसके कहने पर उसको तैराकी सीखने के लिए राजी हो गया। वो मेरे करीब आई और पानी में गोता लगाने लगी। मैंने उसको अपने हाथों में थाम लिया ताकि वो नीचे डूबे नहीं। मेरे हाथ उसके कमर पर थे और वो तैरने के लिए हाथ पैर मार रही थी। इस बीच मेरा हाथ उसकी गुब्बारे पर चला गया तो उसने कुछ नहीं कहा। मेरा हाथ उसके गुब्बारे पर लग रहा था जो कि बड़े आकार के संतरे की साइज का था। अब मेरे अंदर हलचल होने लगी। मैंने इस देसी हसीन जवान लड़की के साथ सब कुछ करने का मौका देखा तो मैं धीरे धीरे बहाने से उसके गुब्बारों को जानबूझकर छूने और दबाने की कोशिश करने लगा, लेकिन वो इस तरह से व्यवहार कर रही थी जैसे कुछ हो ही ना रहा हो, इसलिए मेरी हिम्मत भी बढ़ती जा रही थी। फिर मैंने उसके गुब्बारों को अच्छी तरह से हाथों में भर लिया, तब भी उसने कुछ नहीं कहा। अब मेरा नागराज मेरे थैली में पूरा तन चुका था, लेकिन वो पानी के अंदर था। पानी के अंदर भी मुझे अपने नागराज की गर्मी महसूस हो रही थी। मैं मोनिका को खड़ी होने के लिए कह दिया तो वह मेरे सामने ही खड़ी हो गई। मैं उसको सीखने के बहाने से उसकी तरबूज को अपने नागराज से छूने लगा। मेरा नागराज तन कर झटके दे रहा था। उसकी गीली कमर मेरे नागराज को टच होना हर पल मेरे अंदर की आग को बढ़ाए जा रही थी। मैं धीरे धीरे करके उसकी कमर पर अपना नागराज को अच्छी तरह से सटाने लगा, मगर वो कुछ भी नहीं बोल रही थी। कुछ देर तक ऐसे ही चलाता रहा। ना तो वो कुछ कह रही थी और ना ही मैं कुछ कह रहा था। फिर वो मुझसे छूटकर पानी से बाहर जाने लगी। मेरे अंदर तो आग भर चुकी थी। मैंने उसको रुकने के लिए कहा लेकिन वो मना करके चली गई। मेरे मन में डर भी था कि कहीं ये कुछ घर पर जाकर बता ना दे तो मेरी हालत ख़राब हो रही थी। उसके बाद मैं घर पर आ गया और मोनिका के साथ हुई इस घटना को याद कर करके मैंने दो बार अपने नागराज को कसरत करा डाली। उसे दिन तो मैं बस यही सोचता रहा कि किसी भी तरह बस उसकी चिड़िया देखने को मिल जाए। यही सोचते हुए उस रात मुझे नींद भी नहीं आई। रात को सपने में भी मेरा सफ़ेद वाला मलाई निकल गया। अगले दिन संडे था और हमारे पड़ोस में हमारे घर पर ही टीवी था और संडे को फिल्म आती थी। अगले दिन वो हमारे घर पर टीवी देखने के लिए करीब 11 बजे मेरे घर पर आ गई। मेरे घर वाले टीवी नहीं देखते थे तो माँ और पापा दूसरे कमरे में सो गए थे। चूँकि राजस्थान में गर्मी बहुत पड़ती है तो मेरे घर वाले शाम को तीन बजे के बाद ही सोकर उठते थे। टीवी वाले कमरे में उसके और मेरे अलावा कोई और नहीं था। मैं भी टीवी देख रहा था और साथ में बीच बीच में उसे भी कुछ देर बाद में ये सुनिश्चित करने के लिए उठा कि माँ और पापा सो रहे हैं। मैंने माँ पापा को धीरे से देखा तो वो दोनों नींद में सो रहे थे। उसके बाद मैं उसके बिल्कुल पास आकर बैठ गया और धीरे धीरे एक हाथ से उसकी कमर पर फिराने लगा। उसने कुछ नहीं कहा तो मेरी हिम्मत बढ़ी। मैं अपने हाथ को उसकी कमर से होते हुए उसके गुब्बारों पर ले गया। उसने एक बार मेरी तरफ देखा और फिर से आगे देखने लगी। उसको शायद अच्छा लग रहा था, वरना कोई भी लड़की इस तरह से एकदम से शरीर को छूने नहीं देती है। जब मुझे पूरा यकीन हो गया कि वह भी खाने की तैयारी करके ही आई है तो मैं उसकी कमीज में हाथ डाल दिया, उसके गुब्बारों को दबा दिया। तब भी उसने कुछ नहीं कहा। अब तो मुझे रुका ही नहीं गया। मैं उसकी सलवार के ऊपर से ही उसकी देसी खेत को छू लिया। उसने एक बार के लिए मेरा हाथ हटाया। मैं थोड़ा सा हिचक गया कि कहीं मैं जल्दी तो नहीं कर रहा हूँ, लेकिन दोस्तों बहुत बुरा हाल होता रहा था। मगर कुछ देर के बाद वो नॉर्मल होती चली गई। उसकी चिड़िया में पहली बार नागराज ले रहे थी और उसमें से जो लाल बाहर आ रहा था उसके साथ में उसका मलाई भी मिल गया था। इस वजह से लाल रंग और मलाई का वह मिश्रण बन जाने से मेरा नागराज अंदर जाने में अब कोई परेशानी नहीं आ रही थी, क्योंकि मैं भी काफ़ी उत्साहित था तो मेरे नागराज से भी काफ़ी मलाई वाला पदार्थ निकल चुका था। दोनों तरफ से ही बराबर चिकनाई हो गई थी और मक्खन के माफिक चल रही थी। अब मैं उसकी चिड़िया को आराम से चालू कर दिया। बीच बीच में उसकी कमीज को ऊपर उठाकर उसके गुब्बारे को भी कर रहा था। हम दोनों शांत हो गए, लेकिन मेरा अभी भी नहीं भरा था। मैं उसके ऊपर ही सो गया और उसके मुंह को झूमता रहा। मेरी कमर साफ थी और वह मेरे नीचे पड़ी हुई थी। उसका झूमते हुए मेरा नागराज दस मिनट के बाद फिर से तैयार हो गया। मैं दोबारा से हल चलाने के लिए कहा तो वह मना करने लग गई। मैंने उसको बहुत मानने की कोशिश की लेकिन वह नहीं मानी। फिर हम दोनों उठ गए, लेकिन मेरा नागराज अभी पोजीशन में हुआ था, मगर वह कहने लगी कि उसको अभी भी चिड़िया में चोट लगे हुई है। फिर मैंने धीरे से उठकर उसके लिए एक चोट की गोली लाकर दी। गोली खाकर वह अपने घर चली गई। उसके बाद तो लगभग हर रोज ही हम एक मौका ढूँढने लगे। फिर जब भी मौका लगता था मैं उसके खेत में हाल लगा लेता था। आज उस घटना को इतना वक्त बीत चुका है और वह अभी भी मुझसे अपने चिड़िया उड़ने के लिए तैयार रहती है। मैं भी जमकर उसकी चिड़िया उड़ाता हूँ। मैं दबोच दबोच कर उसके गुब्बारों को काफ़ी बड़ा कर दिया है। दोस्तों, कहानी कैसी लगी कमेंट करके बताएँ और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, एक लाइक करें।